Good morning students, कैसे हो आप सब लोग। आज हम देखेंगे केमिस्ट्री का chapter number 2 metals and non metals. Last video lecture में हमने फिजिकल प्रॉपर्टीज़ देखी थी Metals एंड Non metals और उसकी डेफिनेशन बताई थी Metals Non metals होते क्या हैं। तो एक बार फिर से थोड़ा रिवाइज कर लेते हैं Metals एंड Non metals की डेफिनेशन। और आज का टॉपिक रहेगा आपका reactivity series, very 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 important topic है ये, ठीक है। और लास्ट वीडियो अगर नहीं देखा है तो उसको देख लेना, नहीं तो फिर प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम आएगी आपको आने वाले वीडियोस में, ठीक है। Okay, let's start. तो सबसे पहले यहाँ पे चैप्टर 2 नोट कर लें, तो class 10th, this is chapter 3 metals non metals. देखो सबसे पहले हम reactivity series देखेंगे। इसको बताने से पहले थोड़ा सा मैं बेसिक्स आपके लिए थोड़ा सा क्लियर कर दूं। Metals बेसिकली क्या होते हैं? Metals वो स्पीसी होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं, which donate the elements which donate electron. Electron क्या करते हैं? डोनेट करते हैं। देखो जैसे फॉर एग्जांपल मैं सोडियम का एग्जांपल लूँ, इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा 2, 8, 1, ठीक है। तो जो लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन है, अगर ये इलेक्ट्रॉन लूज कर दे तो क्या हो जाएगा ये 2, 8, तो ये क्या है, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन हो गया। ऑक्टेट रूल, ऑक्टेट रूल क्या कहता है, लास्ट सेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे 8 इलेक्ट्रॉन्स हो गए, ये क्या हो गया, स्टेबल हो गया, स्टेबल होना चाहेगा ये। तो ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा। अगर लास्ट में 2, 2, 2, 8, 2 है, लास्ट में अगर 3 है, तो सारे एलिमेंट्स क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन लूज कर देंगे, ठीक है। अगर लास्ट में फॉर एग्जांपल 5 है, 6 है, 7 है, तो इलेक्ट्रॉन लूज नहीं करते हैं, ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो क्या बन जाएगा ये, नॉन मेटल, ठीक है। तो ये नॉन मेटल क्या हो जाएगा, ये क्लास 9th में भी ये सिखाया था मैंने, ठीक है, अगर आपको याद हो तो। क्या होगा ये, which gains electron, ठीक है। अब बात आती है कौन सा मेटल कितनी जल्दी इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा, रिलीज कर देगा। जो मेटल बहुत जल्दी इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा तो वो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव मेटल कहलाएगा, ठीक है। तो reactivity series हमें यही बताती है कि कौन से Metals किस तरीके से अरेंज होते हैं, उनकी रिएक्टिविटी क्या होती है, कौन सा मेटल किससे ज़्यादा रिएक्टिव होता है, किससे कम रिएक्टिव होता है, और ये किस पे बेस्ड होता है, इलेक्ट्रॉन लूज करने की टेंडेंसी पे। इसको हम इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी भी बोलते हैं। अगर कोई फॉर एग्जांपल आपके पास टू फ्रेंड्स हैं, दो आपके फ्रेंड्स हैं, और आपने उसको कोई वर्क दिया, ये करना है, एक फ्रेंड है उसने फटाक से आपका वर्क ले लिया, तुरंत करके दे दिया, और एक ने थोड़ा लेज़ी है, तो जिसने जल्दी वर्क करके दे दिया तुम क्या कहोगे उसको, वो बहुत एक्टिव है, ठीक है, उसने क्या किया, बहुत एक्टिवनेस दिखाई, ठीक है। सिमिलरली जो Metals बहुत जल्दी रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं तो उनको हम बोलते हैं हाई रिएक्टिव Metals. मीन्स वो जल्दी इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन दे दिया और रिएक्शन कर ली, ठीक है। अगर मैं सोडियम को बोलूं ऐसे हवा में रख दूं तो वो जलने लगेगा, हवा से रिएक्शन करने लगेगा, इसीलिए उसको हवा में नहीं रखते हैं। और पानी में रख देंगे तो ब्लास्ट हो जाएगा, आग लग जाएगी, तो कहाँ रखेंगे भैया, स्पेस में रखेंगे जाके क्या, वहाँ हवा पानी तो होता भी नहीं है, वहीं रखेंगे जाके, है ना। लेकिन ऐसा नहीं है, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो स्पेस जाओगे, इतना था हमें सोडियम चाहिए और तुम स्पेस लेने जा रहे हो, ऐसा नहीं होता। तो उसको हम कैरोसिन के अंदर रखते हैं। क्यों रखते हैं कैरोसिन के अंदर? क्योंकि ये बहुत हाई रिएक्टिव मेटल होता है और ये एयर से रिएक्शन कर लेता है, पानी से रिएक्शन कर लेता है, इसीलिए इसको कैरोसिन के अंदर रखते हैं। कैरोसिन जो है हाइड्रोकार्बन है, मैं आपको पढ़ाऊंगा चैप्टर नंबर 4 में, तो उससे रिएक्शन ही नहीं करता, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। तो reactivity series बेसिकली क्या है, it is the arrangement of metals in the decreasing और increasing order of their reactivity. मैंने लास्ट वीडियो में भी समझाया था, ठीक है, अगर नहीं देखा है तो चैप्टर नंबर 2 में वो वीडियो देखना, ठीक है। इसकी डेफिनेशन हम नोट करेंगे। It is the arrangement of metals in the increasing और decreasing order of their reactivity. इसका दूसरा नाम एक्टिविटी सीरीज भी होता है, ठीक है। इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ एक्टिविटी सीरीज, ठीक है। आप जल्दी से इसे नोट कीजिए, फिर मैं reactivity series कराता हूँ, आपको लर्न करा दूंगा, जल्दी नोट कीजिए। Now will see reactivity series. पूरी सीरीज होती है, किस तरीके से हम लिखते हैं, देखिए इसको। सबसे पहले K Na Ca Mg Al Zn Fe Pb H Cu Hg, और इसके बाद कहाँ लिखें, यहाँ लिख देते हैं Ag Au Pt। ये आपकी reactivity series होती है, ठीक है। तो देखो सबसे ऊपर जो है ये बेसिकली इसके नीचे आएगा, ठीक है, इसको ध्यान रखना, ठीक है, इसके ध्यान रखना थोड़ा सा। ओके, तो सबसे पहले है पोटेशियम, सोडियम। सिंबल तो आपको याद ही होंगे, नहीं याद है तो आप बहुत प्रॉब्लम में हो, इतना तो तुम्हें आना चाहिए। क्लास 9 में भी बिल्कुल रटा दिया था, समझा दिया था। Potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, hydrogen, copper, mercury, silver, gold, platinum. ये नया है आपके लिए, पीटी प्लेटिनम। तो ये आपको पता होना चाहिए, नहीं पता तो बिल्कुल रट लो इसको, नहीं तो केमिस्ट्री आपको समझ नहीं आने वाली आगे चल के भी, ठीक है। ध्यान से समझो इसको, बिल्कुल ध्यान से। तो ये आपको लर्न करना पड़ेगा बिल्कुल सीक्वेंस में। इसकी ट्रिक भी मैंने आपको पहले बताई थी, अगर नहीं वीडियो देखी तो फिर से मैं बता देता हूँ। इसको आप याद करिए, केदार नाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है क्यूट हैं आप, ठीक है। देखो कैसे करेंगे। केदारनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है क्यूट है आप, याद हो गई? नहीं याद हुई? केदारनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है क्यूट है आप, 4 to 5 time बोलोगे तो याद हो जाएगी। देखो K potassium, Na sodium, Ca calcium, M magnesium, Al aluminium, Z zinc, Fe iron, P Pb lead, this is lead not lead, mind it, H hydrogen, Cu cute, Cu, Hg H, थोड़ा ध्यान रखना यहाँ पे, और ये आप, ठीक है। केदारनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है क्यूट है आप, केदारनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है क्यूट है आप, ठीक, याद करना है इसको। तो देखो यहाँ पे क्या लिखेंगे, जो सबसे ऊपर होंगे वो हाई रिएक्टिव होंगे, हाई रिएक्टिव होंगे। हाई रिएक्टिव मतलब अरे जो चीज़ मिलेगी हवा पानी सबसे रिएक्शन करेंगे, बहुत शैतान आदमी है ये लोग, ठीक है। और ये बेचारे हमारे बिल्कुल नाकारे हैं, बिल्कुल बेकार हैं, किसी चीज़ मतलब ही नहीं, किसी दुनियादारी से मतलब ही नहीं है, किसी से रिएक्शन नहीं करता। पता चला गोल्ड है, रिएक्शन करोगे क्या? हम नहीं करेंगे, हम बहुत आलसी आदमी है, नो, वेरी अनरिएक्टिव, अनरिएक्टिव। अरे होना भी चाहिए, पता चला गोल्ड है, रिएक्टिव हो गया, अपना एक्साइटेड स्टेट में आ गया, कह रहा कि हम बहुत आलस आलस छोड़ते हैं, थोड़ा सा हम रिएक्शन रिएक्शन करना सीखें, हम भी बताएं सोडियम पोटेशियम को कि हम में है कितना दम, आया गोल्ड रिएक्शन करने, चलो आ जाओ, आया गोल्ड रिएक्शन करने। हमने पूछा एयर से रिएक्शन करोगे? कह रहा हाँ कर लेंगे रिएक्शन, चलो एयर से रिएक्शन करने आए, O2 से, ऑक्सीजन से। पता चला हमने सोने की अंगूठी पहनी और ख़रीदने के शोरूम में उसने निकाली अंगूठी दिखाने के लिए, और हमने थोड़ा सांस सांस ली अंगूठी के पास, पता चला ऑक्सीजन से रिएक्शन हो गई, अंगूठी रिएक्शन जलने लगी, रिएक्शन हो गई, हवा में अंगूठी निकाली और अंगूठी गल गई। ऐसा होता है क्या? नहीं होता ना। अगर ऐसा होने लगे, गोल्ड रिएक्शन करने लगे, तो पता चला पार्टी में गए सोना पहन के और वहाँ पे काम 35 हो गया। <laughs> ऐसा नहीं होता है, सिल्वर भी नहीं करता है, ठीक है, इसीलिए महंगे होते हैं, माइंड it, ये अनरिएक्टिव होते हैं इसीलिए महंगे होते हैं गोल्ड सिल्वर, ठीक है, बहुत महंगे होते हैं। और पीटी हमारा बिल्कुल सत्यानाश इनका वो रखा है, बिल्कुल रिएक्शन नहीं करेंगे, तो ये बहुत महंगे हो गए, वाइट गोल्ड बोलते हैं इसको, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो ये नीचे होते हैं, यहाँ से कॉपर से ये रिएक्शन नहीं करता है, कॉपर भी नहीं करता ये एयर से रिएक्शन, बहुत ऐसे रख दिया कॉपर नहीं करेगा, उसको गर्म गर्म करोगे तो रिएक्शन करते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखना। अब देखेंगे रिएक्शन कैसे करते हैं ऑक्सीजन से, पानी से, ठीक है। सबसे पहले आप हेडिंग डालिए reaction with oxygen, reaction with air डालिए, reaction with air O2, ठीक है। ओके, सबसे पहले लिखिए metal plus oxygen gives out metal oxide, ठीक है, मेटल ऑक्साइड मिलता है। तो देखो एक एक करके देखते हैं सारे, सब देखेंगे, सब देखेंगे। K plus O2 क्या बनेगा नहीं पता हमें, क्या करेंगे, K की वैलेंसी कितनी होती है, K positive, ठीक है, और ऑक्सीजन कितनी होती है, 2 निगेटिव आया, क्रॉस हुआ, क्या बनेगा K2O। ये तो सिखाया है मैंने, इसमें रोना नहीं आना चाहिए तुम्हें, ये कैसे हुआ, ठीक है, इसमें ये तो समझना चाहिए आपको, ठीक है, ये लिखना नहीं होता है, समझा दिया मैंने आपको ये। अब ये फर्स्ट हो गई, सेकंड Na plus O2 क्या बनेगा Na2O, आप देखना कैसे बनाइए। Ca plus O2 क्या बनेगा CaO, Mg plus O2 क्या बनेगा MgO, Al plus O2 क्या बनेगा Al2O3। ये कैसे बना, Al3 positive होता है, ठीक है, बैलेंसी क्रॉस करके आप बनाएंगे, ठीक है। और देखो Zn plus O2 ZnO, ठीक है। तो इस तरीके से ये रिएक्शन करते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ एक चीज़ देखने वाली बात है, जो सोडियम है ना, ये सोडियम और पोटेशियम, ये बहुत विगरस रिएक्शन करते हैं। कैसे रिएक्शन करते हैं? विगरस, विगरस मतलब बहुत तेजी से।
बहुत तेज़ी से रिएक्शन करते हैं हवा के साथ, ऑक्सीजन के साथ। तो इसका मैं वीडियो देखो यहाँ पे फ्लैश कर रहा है, देखो कैसे सोडियम बर्न हो रहा है, साइड से हम ऑक्सीजन को ब्लो कर रहे हैं। देखो इसने पूरा टेस्ट ट्यूब धीरे धीरे गलने लगेगा, देखा आपने। तो इस तरीके से ये ऑक्सीजन से रिएक्शन करता है। और इसके बाद जो हमारा कैल्शियम है ये भी रिएक्शन करता है, बट इतना विगरस नहीं करता है, थोड़ा लेस रिएक्टिव है। ये हाई रिएक्टिव है, रिएक्टिव नीचे नीचे कम होती रहती है ना रिएक्टिविटी, ऊपर से नीचे आने में कम रिएक्टिव है। अब आती है बात मैग्नीशियम की, एल्यूमिनियम की और जिंक की। तो जो मैग्नीशियम है ना, ये अगर रखा रहे इस तरीके से लैब वगैरह में, तो ये अपने ऊपर प्रोटेक्टिव लेयर बना लेता है मैग्नीशियम ऑक्साइड की। तो अगर इसको हम जलाएं इसको आग में जलाएं मैग्नीशियम को, तो ये जलता नहीं है, ऐसे नहीं जलेगा। जब इसके ऊपर की प्रोटेक्टिव लेयर हम इनेमल पेपर से रफ करेंगे, इसे इस तरीके से रफ करेंगे। आपको याद आ रहा होगा चैप्टर 1 में मैंने सिखाया था why magnesium ribbon is burn before burning, तो वही मैं कहानी रिपीट कर रहा हूँ। इसके ऊपर प्रोटेक्टिव लेयर बन जाती है, ठीक है, जो कि इसको फर्दर रिएक्शन से बचाती है। तो हमने तो इसको रिएक्शन कराना है, तो इसको क्या करेंगे, इनेमल पेपर से रफ करेंगे रेगमाल से, ठीक है। फिर ये क्या होगा, प्रोटेक्टिव लेयर जो है वो हट जाएगी, फिर रिएक्शन ये करेगा, ठीक है। एल्यूमिनियम जो है ये रिएक्शन नहीं करता है ऑक्सीजन से, क्यों? क्योंकि ये प्रोटेक्टिव लेयर बना लेता है, due to formation of protective layer बना लेता है। बनानी भी चाहिए प्रोटेक्टिव लेयर। कैसे बनती है? Al2O3 की प्रोटेक्टिव लेयर हमारी बन जाती है, बननी भी चाहिए। पता चला हम एल्यूमिनियम के बर्तन लेके आए शॉप से और हवा से रिएक्शन हुई, अब वो रिएक्शन हो गया एल्यूमिनियम के, ऐसा नहीं होता है। जबकि अगर तुमको मैं बोलूं जिंक और एल्यूमिनियम में हाई रिएक्टिव कौन है? एल्यूमिनियम। लेकिन एल्यूमिनियम के बर्तन होते हैं, जिंक के बर्तन नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि एल्यूमिनियम जो है being high reactive, although it is very high reactive element than zinc, It is used to make utensils and electrical wires because of formation of this protective layer. ये सब जो क्वेश्चंस मैं बीच बीच में करा रहा हूँ ना, तो ये सब आपके बोर्ड में आने वाले हैं, ध्यान रखना। मैं स्टार्टिंग में डीप कंसेप्ट लेके चलता हूँ, जिससे कि बाद में आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो कि ये छूट गया, वो छूट गया, ये छोड़ दिया, वो छोड़ दिया, उससे मुझे नफरत है। तो स्टार्टिंग में सब मैं डीपली पढ़ा देता हूँ, तो एग्ज़ाम टाइम में जब आप प्रेशर दिमाग पे ज़्यादा हो ना, बुक यह पढ़ें वो पढ़ें, क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, तो वीडियोस देख लेना एक बार, 3-4 घंटे बैठ के पूरे चैप्टर की, जितना टाइम लगे, सारे कंसेप्ट एक बार में क्लियर हो जाएंगे आपके। ठीक है, देखो तो ये बात क्लियर हो गया आपको। जिंक जो है ये भी थोड़ा प्रोटेक्टिव लेयर ही बनाता है, लेकिन बहुत स्लोली रिएक्शन करता है। और जिंक एक ऐसा मेटल है ना, ये मेलीबल नहीं है। आपको मैंने लास्ट वीडियो लेक्चर में बताया था, मेलीबल मतलब थिन शीट्स में कन्वर्ट करना, डक्टाइल मतलब वायर्स में कन्वर्ट करना। तो अगर मैं जिंक को ऐसे करके खींचूंगा ना पकड़ के, देखो आपकी फोटो यहाँ दिख रही है जिंक की, देखो, तो इसको पकड़ के खींचूंगा ये टूट जाएगा, ये टूट जाएगा। तो जिंक इतना हार्ड नहीं होता है, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखना। आयरन बेसिकली ऐसा रिएक्शन नहीं करता, अगर आयरन रिएक्शन करने लगे तो आयरन की चीज़ ही बनना बंद हो जाए। ठीक है, बस आज के लिए बस इतना ही। रिएक्शन विद एयर काफ़ी मैंने आप लोगों को दे दिया, बट ये सब चीज़ें प्लीज़ इसमें छोटे से जो दिमाग आपका है उसमें प्लीज़ इसको बसा लेना, जिससे कि एग्ज़ाम में अच्छे से अपना परफॉर्म कर पाओ। ठीक है, टिल then bye bye.